हम जो वेबसाइट बनाने की मेथडोलॉजी या तरीका फॉलो कर रहे हैं, उसको हम रैपिड प्रोटोटाइपिंग कहते हैं। यहाँ पर हम वेबसाइट इस तरीके से बनाते हैं कि हम उसमें कोई भी चेंजेस करें तो वो हमें इमीडिएटली नज़र आ जाएँ और चेंज करना जो है वो बहुत मुश्किल ना हो। इसके लिए हमने जो टेम्पलेट चूज़ करी थी वर्डप्रेस में, उसको रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन कहते हैं। रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन का मतलब है कि वही टेम्पलेट जो है वो पीसी में भी ठीक नज़र आएगी, लैपटॉप में भी ठीक नज़र आएगी, टैबलेट्स में भी ठीक नज़र आएगी और स्मार्टफोन्स में भी ठीक नज़र आएगी। और टैबलेट्स और स्मार्टफोन में पोर्ट्रेट और लैंडस्केप दोनों ओरिएंटेशन में जो है वो इमेजेस और टेक्स्ट और मेन्यू और जितने भी एलिमेंट्स हैं वेबसाइट के, वो सब अपने आप ऑटोमेटिकली ठीक नज़र आएंगे। तो जब हम ऐसी वेबसाइट बना रहे हैं और रैपिड प्रोटोटाइपिंग फॉलो कर रहे हैं तो बहुत ज़रूरी है टेस्टिंग। पर अब हम टेस्ट करते हैं टैबलेट और स्मार्टफोन और लैंडस्केप और पोर्ट्रेट दोनों ओरिएंटेशन में।